नमस्कार दोस्तों, मैं ललित सोनी Drishti I A S की news on map India series में आपका स्वागत करता हूं। आज के इस एपिसोड में हम लोग भारत से जुड़ी हुई कुछ ऐसे लोकेशंस के बारे में बात करेंगे जो कि पिछले हफ्ते चर्चा में रही है और आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इन लोकेशंस को हम लोग प्रश्नों के माध्यम से देखेंगे और सबसे पहले हम लोग वो अभ्यास प्रश्न देखेंगे जो आपको पिछले एपिसोड में दिया गया था। चलिए देखते हैं पहला सवाल। शीरो के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हिमालयी शीरो पूर्वी, मध्य और पश्चिमी हिमालय में पाए जाते हैं, लेकिन ट्रांस हिमालयी क्षेत्रों में नहीं पाए जाते। दूसरा स्टेटमेंट है, हिमालयी शीरो I U C N red list की असुरक्षित यानी कि वल्नरेबल श्रेणी में है। तीसरा है, हाल ही में पश्चिमी असम के रायमोना नेशनल पार्क में मेनलैंड शीरो की फोटोग्राफिक साक्ष्य को कैप्चर किए गए थे। जब हम बात कर रहे हैं इस तीन स्टेटमेंट की, तो पहले तीसरा देखते हैं। इस तीसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है और इसी की वजह से ये चर्चा में है। जनरली हम बात करते हैं शीरो की तो ये एक पर्टिकुलर हाइट पे रहते हैं, ऊंचाई के ऊपर रहने वाले आप कह सकते हैं ये स्पीशीज है। लेकिन अभी हाल ही में इन्हों आसाम में प्लेन एरिया में भी इनको देखा गया है। ठीक है, दूसरी बात करते हैं स्टेटमेंट नंबर वन की। हिमालयी शीरो पूर्वी, मध्य और पश्चिमी हिमालय में पाए जाते हैं। देखते हैं हम लोग, ये देख लीजिए, ये शीरो है और ये चर्चा में रहे थे क्योंकि अभी ये नीचे लोवेस्ट एलिवेशन में असम में भी पाए गए थे। ठीक है, और जब हम बात कर रहे हैं इनकी आई you C N status की तो ये वल्नरेबल है या फिर यूं कहें कि असुरक्षित है। तो आपका पहला स्टेटमेंट जो है, आपका दूसरा स्टेटमेंट सही हो जाता है क्योंकि ये वल्नरेबल है, और तीसरा मैंने आपको बता दिया सही है। अब हम आ जाते हैं वापस पहले पे। जब हम इनके लोकेशंस की बात कर रहे हैं या हैबिटेट की बात कर रहे हैं जहां पे ये रहते हैं, तो आप यहाँ देखेंगे कि इस एरिया में हिमालय के ये एरिया है जहां पे ये लोग पाए जाते हैं और ये लगभग ऊंचाई वाले क्षेत्रों पे पाए जाते हैं। ठीक है, तो ये बात हो गई तय। उसके बाद अगर हम देखें यहाँ पे, जब आप देखेंगे जांगसर और फिर उसके ऊपर जो काराकोरम रेंज है उसके ऊपर की अगर बात करें यहाँ पे ट्रांस हिमालयाज में, तो ये यहाँ पे नहीं पाए जाते। ठीक है, तो आप ये कहेंगे कि इन्हें पूर्वी, मध्य और पश्चिमी हिमालय में पाया जाता है और ट्रांस हिमालयाज में ये नहीं पाए जाते। ठीक है, इसके अलावा हाल ही में इन्हें रायमोना नेशनल पार्क में पाया गया था, तो ये असम के कुछ इस हिस्से में रायमोना नेशनल पार्क है जहां पे इन्हें अभी फिलहाल देखा गया था। ठीक है, आ जाते हैं वापस सवाल के ऊपर। तो हमने देख लिया पहला स्टेटमेंट जो है बिल्कुल सही है, ये पूर्वी, मध्य और पश्चिमी हिमालय में पाए जाते हैं और ट्रांस हिमालय में नहीं पाए जाते। दूसरा भी स्टेटमेंट सही है कि ये वल्नरेबल है, और तीसरा जो है हमने देख लिया था ये न्यूज की वजह से यहाँ पे चर्चा में है। ठीक है, तो ऑप्शन डी जो है आपका वन टू एंड थ्री वो आपका उत्तर होगा। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। पहला सवाल होगा इस एपिसोड का। Gharial के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आई you C N red list के अनुसार वे एक गंभीर रूप से लुप्त प्राय यानी कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड प्रजाति है। ठीक है, दूसरा, भारत में गंगा नदी और उनकी सहायक नदियों का प्राथमिक निवास स्थान है। फिर अगर अगला स्टेटमेंट देखेंगे, Gharial अपने थूथन पर एक प्रमुख बोनी उभार प्रदर्शित करते हैं जिसे घड़ा कहा जाता है। ठीक है, हमें इनमें से सही कथनों का चुनाव करना है। पहला स्टेटमेंट अगर देखें तो Gharial, ये एक फैक्चुअल स्टेटमेंट है, तो Gharial बिल्कुल आईयूसीएन रेड लिस्ट के हिसाब से देखा जाए तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है या फिर गंभीर रूप से लुप्त प्राय है, तो ये स्टेटमेंट आपका सही हो जाता है। दूसरा, भारत में गंगा नदी और उसकी सहायक नदियों नदियां जो है इसका प्राथमिक रहने का स्थान है, तो ये भी बिल्कुल सही है, हम लोग मैप पे देखने की कोशिश करेंगे। फिर Gharial अपने थूथन पर एक प्रमुख बोनी उभार प्रदर्शित करते हैं जिसे घड़ा कहा जाता है। इन्हें घड़ा कहा जाता है इसलिए इनका नाम Gharial है, ठीक है। आप इस फोटो में आप देख देख पाएंगे कि इनके जो मुंह कह दीजिए या थूथन पर यहाँ पे एक घड़े जैसी आकृति होती है जिसकी वजह से इन्हें Gharial कहा जाता है, पहली बात। दूसरा, आप देखेंगे अभी चर्चा में इसलिए थे क्योंकि ये Gharial पहले किसी जमाने में ब्रह्मपुत्र में भी पाए जाते थे, लेकिन पिछले कुछ सालों से ये ब्रह्मपुत्र से बिल्कुल एक्सटिंक्ट हो गए थे। लास्ट दो या तीन सालों में देखा गया है वहां पे एक मादा Gharial पाई गई है। तो अब सरकार का ये मानना है कि वहां पे कुछ कंजर्वेशन एक्टिविटीज करके आप चाह यहाँ पे बाकी Gharial की जो पॉपुलेशन है उसको भी इंक्रीज करेंगे, ठीक है। तो उसकी वजह से ये चर्चा में था। तो ये स्टेटमेंट आपका सही हो जाता है कि इनके थूथन पर एक घड़े जैसी आकृति पाई जाती है जिससे हम लोग जिसकी वजह से इनका नाम जो है Gharial है। दूसरा, अब तीसरी बात है हमारी कि ये कहाँ पाए जाते हैं। तो आप देखेंगे पहले ये ब्रह्मपुत्र के इलाकों में पाए जाते थे लेकिन आजकल नहीं पाए जाते। एक मादा अभी एक्सेप्शन के तौर पर, अपवाद के तौर पर मिली है, ठीक है। हाल फिलहाल अगर देखें तो ये गंगा के अपवाह तंत्र के क्षेत्र में यहाँ पे काफी ज्यादा पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। और दूसरा, ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, वो हमने देख लिया है। यहाँ पे आप देखेंगे कि इनका आईयूसीएन स्टेटस जो है वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ठीक है। अब वापस सवाल पे आ जाते हैं, देख लेते हैं कौन सा उत्तर आपका सही होगा। तो आप देख पाएंगे कि ये भी स्टेटमेंट सही है, ये भी स्टेटमेंट सही है और ये भी स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन डी जो है वो आपका सही उत्तर है। वन टू एंड थ्री तीनों के तीनों यहाँ पे सही है, ठीक है। अब देखते हैं अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर टू। Puri Jagannath मंदिर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस मंदिर को ब्लैक पगोड़ा नाम से जाना जाता है। दूसरा, यह कलिंग वास्तुकला का एक शानदार उदाहरण है। तीसरा, यह पश्चिम बंगाल राज्य में स्थित है, ठीक है। आपको यहाँ पे सही उत्तर का चुनाव करना है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बार इस मंदिर की फोटोज दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये चर्चा में इसलिए था कि अभी रिसेंटली भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा जो है स्टार्ट हुई थी और वहाँ पे एक हादसा होने की वजह से ये चर्चा में भी रही थी, ठीक है। तो ये जगन्नाथपुरी मंदिर है। ये जो है अब हमारे चार धाम, जो हिंदुओं के चार धाम है उनमें से एक है। आप देखेंगे ये बद्रीनाथ टेम्पल है जो कि उत्तराखंड में है। फिर ये जगन्नाथ मंदिर है जो कि पुरी यानी कि उड़ीसा में है। तीसरा द्वारकाधीश मंदिर है जो कि द्वारका में या फिर यूं के गुजरात में है। उसके बाद आप आप देखेंगे रामेश्वरम या ये वाला जो है जो तमिलनाडु में स्थित है। तो ये आपके चार धाम है, उनमें से एक प्रोमिनेंट है जगन्नाथ धाम, और यहाँ पे अभी रथ यात्रा स्टार्ट हुई थी जिसकी वजह से ये चर्चा में है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि ये जो मंदिर बना हुआ है ये एक मंदिर जो है आ, कलिंग वास्तुकला का उदाहरण है।
जब हम बात करें कलिंग वास्तुकला तो आप देखेंगे यहाँ पे कुछ कुछ नागर स्टाइल के भी आ, कुछ फीचर्स यहाँ पे आपको मिलेंगे और बाकी कलिंग स्टाइल इसको कहा जाता है। कलिंग स्टाइल में आप देखेंगे जो मंडप का हिस्सा होता है उसको जगमोहन, पीड़ा जगमोहन नाम से जाना जाता है। ये पीड़ा जगमोहन वो जगह है जहाँ पे जो आपके आ, <clears throat> जो श्रद्धालु आते हैं वो यहाँ पे किसी तरीके से आप देखेंगे कि इस जगह पे इकट्ठा होते हैं। यहाँ पे थोड़ी बहुत परफॉर्मेंस जो होती है वो यहाँ पे होती है। और उसके अलावा आप यहाँ देख पाएंगे कि इसे रेखा देवल कहा जाता है, जिसे हम लोग शिखर कहते हैं नागर शैली में, वो रेखा देवल नाम से प्रचलित है यहाँ पे। उसके अलावा कलश, अमलक, ये जो फीचर्स हैं ये नागर शैली के भी फीचर्स हैं। तो ये हमारा जो मंदिर है जगन्नाथपुरी वाला वो एक कलिंग वास्तुकला का उदाहरण है, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाते हैं वापस अपने स्टेटमेंट्स पे। सबसे पहले देखते हैं इस मंदिर को ब्लैक पगोड़ा नाम से भी जाना जाता है। इसे ब्लैक पगोड़ा नहीं बल्कि व्हाइट पगोड़ा नाम से जाना जाता है, ठीक है, व्हाइट पैगोडा। और अगर हम बात करें कि ब्लैक पगोड़ा कौन सा है तो आपको पता होगा कि उड़ीसा में एक कोणार्क मंदिर है और कोणार्क मंदिर को ही ब्लैक पगोड़ा नाम से जाना जाता है। ये एक सूर्य मंदिर है, ठीक है। फिर आ जाते हैं अगली लाइन, यह कलिंग वास्तुकला का शानदार उदाहरण है, तो ये बिल्कुल सही है। तो पहला स्टेटमेंट आपका गलत है, दूसरा स्टेटमेंट सही है। तीसरा अगर हम देखें ये पश्चिम बंगाल राज्य में स्थित है, नहीं ऐसा नहीं है, ये उड़ीसा में स्थित है। तो केवल दो आपका उत्तर होगा यहाँ पे। और दूसरी बात अगर हम इस मंदिर की बात करें तो ये बारहवीं शताब्दी के अंदर बनाया गया था मंदिर, और जो <clears throat> इस मंदिर को बनाया गया था उस राजा का नाम था अनंत वर्मन। अनंत वर्मन राजा से वो गंग डायनेस्टी से बिलोंग करते थे, ठीक है। तो आप ये नाम याद रखें तो अच्छी बात है। ऑप्शन बी, ऑप्शन ए जो है केवल दो आपका यहाँ पे सही उत्तर है, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। हाल ही में खबरों में रहा पंगोलखा वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? पंगोलखा वन्य जीव अभ्यारण्य यह भी चर्चा में इसलिए था कि यहां से एक बाघ जो है वो निकल करके भूटान चला गया था, और वो किसी आर्टिफिशियल कॉरिडोर की वजह से नहीं बल्कि वहां पे एक प्राकृतिक कॉरिडोर है, आप यूं कह सकते हैं कि एक एरिया है जो यहाँ से सिक्किम से भूटान की तरफ जाता है और वहां से वन्य जीव आते जाते रहते होंगे, ठीक है। तो बेसिकली इसकी वजह से ये पंगोलखा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है चर्चा में था और ये सिक्किम में स्थित है। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही उत्तर होगा। इसकी लोकेशंस वगैरह देख लेते हैं यहाँ पे। हाल ही में मैंने जैसे बताया कि एक बाघ जो था कि वो सिक्किम से भूटान चला गया, तो आपको ये पता होगा कि ये कहीं भूटान और सिक्किम के बाउंड्री पे कहीं होगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये यहाँ पे पंगोलखा जो है यहाँ पे स्थित है वन्यजीव अभ्यारण्य, जो कि भारत के सिक्किम में है, ठीक है। इसके अलावा दूसरे भी प्रोटेक्टेड एरिया यहाँ पे आप देख सकते हैं। जब हम बात करें इस एरिया की तो आप देखिए यहाँ पे पंगोलेखा है और यहाँ पे ये भूटान है, और यहाँ कोई ऐसा कॉरिडोर रहा होगा जिसकी वजह से ये वहां तक चले गए हैं। तो सरकार को यहाँ एक आइडिया मिलता है कि भाई यहाँ पे एक ऑलरेडी एग्जिस्टिंग नेचुरल कॉरिडोर है या फिर प्राकृतिक गलियारा है जिसे हम लोग और डेवलप कर सकते हैं, ठीक है, पहली चीज। दूसरा, जब हम बात कर रहे हैं पंगोलखा की तो आप देखेंगे कि इसकी विसिनिटी में यहाँ पे भूटान है और फिर ये चाइना भी है, ठीक है। तो ये एक आप कह सकते हैं ट्राई जंक्शन जैसा है, ठीक है।
अब आ जाते हैं अगले सवाल पर। क्वेश्चन नंबर फोर, बेकी नदी के मार्ग बदलने से कौन सा भारतीय राज्य प्रभावित हुआ है? पश्चिम बंगाल, बिहार, असम और मेघालय। अभी हाल ही में क्या हुआ, बेकी नदी इसलिए चर्चा में थी कि यहाँ पे जो है बाढ़ जैसे हालात बने हैं, ठीक है। ये नदी मानसून या फिर ज्यादा बरसात होने की वजह से अपना रास्ता बदल दी, उसकी वजह से यहाँ पे बाढ़ आ गई है। और ये नदी जो है आपके असम के आसपास के क्षेत्रों में पाई जाती है। एक बार इसको देख लेते हैं मैप पे, आप देखेंगे कि ये यहाँ पे जो ये नदी है छोटी सी इस तरफ, ये जो नदी है वो आपकी बेकी नदी है। बेकी नदी जो है वो आ, कह सकते हैं कि बेकी नदी जाकर के मानस में मिलती है और मानस जो है वो आपकी जाकर के ब्रह्मपुत्र में मिलती है। तो आप कह सकते हैं कि ये ब्रह्मपुत्र प्रवाह तंत्र का हिस्सा है, ठीक है। यहाँ पे डिटेल में अगर देखें तो आप देखेंगे कि ये जो नदी है यहाँ, ये नदी बेकी नदी है और यहाँ से आप देखेंगे कि ये जो नदी आ रही है ये मानस नदी है। ये पहले तो मानस से मिलती है और फिर आगे जाकर के ब्रह्मपुत्र में विलीन हो जाती है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। संथाल जनजाति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? संथाल भारत में चौथा सबसे बड़ा अनु, अनुसूचित जनजाति समुदाय है। उनकी सबसे बड़ी सांद्रता देश के पूर्वी भाग बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा राज्यों में है। अठारहवीं शताब्दी के अंत तक वे झारखंड यानी पहले बिहार के नाम से जाना जाता था कि संथाल परगना में केंद्रित हो गए थे। पहले आपको पता होगा कि पहले झारखंड नाम का राज्य नहीं था, पहले बिहार था और बिहार से अलग होकर के झारखंड बना है, ठीक है। वे प्रकृति पूजक हैं और उन्हें अपने गांवों में जो जाहिर पवित्र उपवन में पूजा करते हुए देखा जा सकता है, ठीक है। तो जब हम संथाल की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे एक स्टेटमेंट ऐसा है जो कि गलत है, जो कि पहला स्टेटमेंट है। जब हम संथाल की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले अगर भारत में देखा जाए तो ये तीसरी सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति है। पहली जो है वो आपकी भील है, दूसरी गोंड है और उसके बाद जो है संथाल है, ठीक है। तो ये तीसरी है ना कि चौथी, इसकी वजह से ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है, जो कि हमारा उत्तर है, क्योंकि हमें यहाँ पे जो कथन सही नहीं है उसका चुनाव करना है। तो ये इसके अलावा जो तीन कथन दिए गए हैं तीनों के तीनों सही है। इसके अलावा अगर हम बात करें संथाल जनजाति की तो इनकी अपनी एक भाषा भी है, इनकी अपनी लिपि भी है, ये संथाल जनजाति है, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे इस एरियाज में बिहार, वेस्ट बंगाल, झारखंड, उड़ीसा, आप देखेंगे कि ये जो एरिया है आपका ये वाला, इस एरिया में ये काफी प्रोमिनेंट है, ठीक है। आगे आ जाते हैं। अब संथाल जनजाति के बारे में यहाँ पे कुछ चीजें लिखी हुई है जो कि हमने डिस्कस कर दी है कि ये भारत की तीसरी सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति है। इसके अलावा इनके ये जिस एरिया में है वो है झारखंड, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल। इसके अलावा आप देखेंगे कि इनकी जो भाषा है उसे आठवीं अनुसूची में भी स्थान दिया गया है और इसके अलावा इनकी अपनी एक स्क्रिप्ट है, इनकी अपनी लिपि है ओल चिकी नाम से, ठीक है। तो आप ये चीजें ध्यान रख सकते हैं। अगला सवाल देखते हैं, नौका बेच किस भारतीय राज्य की पारंपरिक नौका दौड़ है? केरल, असम, पश्चिम बंगाल या फिर उड़ीसा, ठीक है। तो आपको ये पता होगा कि केरला में भी ऐसी कुछ नौका रेस होती है या फिर नौका दौड़ होती है, तो वैसी ही एक दौड़ है जो कि पश्चिम बंगाल में होती है जिसका नाम है नौका बेच। ओके, जब हम केरल की इस बारे में बात करें तो इसको जवाहर नेहरू ट्रॉफी के नाम से जाना जाता है, नेहरू ट्रॉफी बोट रेस, ठीक है। और इससे वहां पे लोकल लैंग्वेज लैंग्वेज में वल्लम कल्ली नाम से जाना जाता है। और यहाँ पे ये नौका रेस होती है और उसके बाद कुछ ट्रॉफीज दी जाती है, ठीक है। और ये वेम्बेनाड लेक, जब हम बात कर रहे हैं वल्लम कल्ली की, तो वल्लम कल्ली वेम्बेनाड लेक में या वेम्बेनाड झील के अंदर वहाँ पे ये नौका की रेस होती है। जबकि हम यहाँ पे बात करें नौका बेच की, तो ये किसी टाइम पे बंगाल में प्रचलित थी। फिर आपको पता है कि बंगाल के दो हिस्से हो गए, एक अभी हमारा जो पश्चिम बंगाल है और दूसरा जो है बांग्लादेश। तो ये बांग्लादेश में काफ़ी प्रोमिनेंट थी, लेकिन फिर धीरे धीरे जो है भारत के पश्चिम बंगाल में भी यहाँ पे ये नौका बेच रेस होने लगी, ठीक है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही उत्तर होगा। अगला सवाल देखते हैं। <clears throat> उससे पहले आप देख लीजिए ये नौका बेच का एक फोटो है जो आप देख सकते हैं। इसके अलावा इसके बारे में कुछ और बात की गई है। जब हम बात कर रहे हैं कि ये एक बोट रेस है या फिर ये कह सकते हैं नौका की दौड़ है, तो यहाँ पे आप देखेंगे पानी की अधिकता होनी काफ़ी you know जायज़ है। तो यहाँ पे इस एरिया में जब मानसून आता है तो मानसून के टाइम पे वहाँ की नदियों में पानी का बहाव बढ़ जाता है, इसकी वजह से ये रेस मानसून के टाइम पे होती है और ये लगभग आ, किसी टाइम पे अक्टूबर नवंबर तक भी चल जाती है, ठीक है। तो ये पश्चिम बंगाल की पारंपरिक नौ, नौका दौड़ है, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं। रेटल जल विद्युत परियोजना के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह लद्दाख में चिनाब नदी पर एक रन ऑफ रिवर परियोजना है, ठीक है। जब हम बात करें रन ऑफ रिवर का मतलब कि पानी बहते हुए पानी पर यह परियोजना है, इसके पानी को रोका नहीं गया है, ठीक है। दूसरा ये बोल रहे हैं कि लद्दाख में स्थित है। जब हम चिनाब की बात करें तो ये चिनाब का मोस्टली जो एरिया है वो जम्मू एंड कश्मीर में है, लद्दाख में नहीं, तो इसकी वजह से ये वाला स्टेटमेंट आपका गलत हो जाता है। यहाँ पे आप देखेंगे ये आपका परियोजना है रेटल जल विद्युत परियोजना, और यहाँ पे आप देखेंगे कि ये मोस्टली चिनाब नदी में है और इस एरिया में है, और ये जम्मू एंड कश्मीर के अंदर एरिया पड़ता है, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे अगला स्टेटमेंट, इसे विश्व बैंक ने अस्वीकृत कर दिया क्योंकि यह जल सिंधु जल संधि उन्नीस सौ साठ का उल्लंघन करती है। हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा था कि सिंधु जल संधि के बारे में बात की थी कि यहाँ पे कुछ रिवर्स हैं जिसका उपयोग जो है केवल भारत कर सकता है और कुछ नदियां हैं जिनका उपयोग जो है पाकिस्तान और भारत दोनों करेंगे उनके पानी का उपयोग, ठीक है। चिनाब जो है वो नदी है जो भारत और पाकिस्तान के बीच में जो है एग्रीमेंट में शामिल है, ठीक है। और ये जब इन इस परियोजना की बात करें तो ये परियोजना में पाकिस्तान का ऐसा कहना है कि इस परियोजना में सिंधु जल संधि का जो है उनको वायलेशन किया गया है, उसको जो है ठीक से फॉलो नहीं किया गया। लेकिन बात यह है कि ऐसा नहीं है, ऐसा सिर्फ पाकिस्तान का कहना है। वर्ल्ड बैंक ने भी, जिसने ये संधि ब्रोकर करवाई थी, उन्होंने भी ये माना है कि इस परियोजना में किसी तरीके का कोई वायलेशन नहीं है और ये बिल्कुल सही है। तो आप ये कह सकते हैं वर्ल्ड विश्व बैंक ने इसको अस्वीकृत नहीं किया है। तो स्टेटमेंट दो जो है आपका गलत हो जाता है, स्टेटमेंट एक सही है। लद्दाख, ये स्टेटमेंट एक भी गलत है क्योंकि ये लद्दाख में नहीं जबकि जम्मू एंड कश्मीर में है, ठीक है। तो आपके दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है, तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, ना तो एक ना दो, ठीक है। तो आज के लिए इतना रखते हैं। एक अंतिम आ, अभ्यास प्रश्न आपके लिए देख लेते हैं जो कि आपको अटेम्प्ट करना है और उसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। प्रश्न ये है कि सत्रिया नृत्य के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सत्रिया असम का एक शास्त्रीय नृत्य है। दूसरा, यह तुलसीदास, कबीर और मीराबाई द्वारा रचित भक्ति गीतों के शास्त्रीय रागों और तालों पर आधारित है। नीचे दिए गए कोड का उपयोग करके सही उत्तर का चुनाव करना है आपको। तो आप इस स्टेटमेंट को देखेंगे, फिर सही स्टेटमेंट को चुनते हुए आप अपना उत्तर जो है कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। इसी के साथ आज के इस वीडियो को विराम देता हूं। मैं आपसे अगले एपिसोड में मिलूंगा, तब तक के लिए have a good day, thank you.
Dear viewers, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।